ये है अखलाक भाई, जिन्होंने गोंडा गोरखपुर लूप लाइन पर पड़ने वाले BarhniRailwayStation से स्टेशन अपडेट बनाकर हमें भेजा। अखलाक भाई बहुत बहुत शुक्रिया आपका, थैंक यू सो मच। आप जहाँ कहीं भी रहें खुश रहें, आबाद रहें। सामने देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये BarhniRailwayStation है। BarhniRailwayStation के पास में क्रॉसिंग है, यहाँ से एक ट्रैक डाला जाना है और जो यहाँ पर क्रॉसिंग है, केबिन है, इसको तोड़ा जाना है और पड़ोस में एक पुलिया का निर्माण भी कराया जाना है। तो अपडेट देंगे फ्रेंड्स हम आप लोगों को। देख सकते हैं यहाँ पर रेल बेड बनाने का काम किया जा रहा है। एक नया ट्रैक यहाँ से डाला जाएगा जो आपकी वाशिंग पिट लाइन है, और इसके अलावा जो कोच मेंटेनेंस डिपो है यहाँ पर, तो उधर की तरफ एक ट्रैक जाना है, जिसके लिए यहाँ पर देख सकते हैं रेल बेड बनाने का काम किया जा रहा है। नया ट्रैक यहाँ से डाला जाएगा, जिसके लिए फाइनली यहाँ पर आप देख सकते हैं तो जो जेसीबी मशीन है उसके द्वारा खुदाई कर दी गई है। समतल करने का काम भी अभी किया जाएगा। ठीक है, समतल है थोड़ा बहुत, लेकिन अभी प्रॉपरली समतल नहीं है। देख सकते हैं दूर से हम आप लोगों को दिखा रहे हैं। तो आगे से ट्रैक आएगा वाशिंग पिट लाइन और कोच मेंटेनेंस डिपो के लिए यहीं से। तो फिर उसके बाद यहाँ पर बैलास्ट डाला जाएगा। बैलास्ट भी बहुत ढेर मात्रा में यहाँ पर मौजूद है रेलवे स्टेशन के पास में। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से ये देखिए ट्रैक डाला जाएगा, जिसके लिए रेल बेड बनाने का काम यहाँ पर बखूबी चल रहा है। आप लोगों को दिखा रहे हैं, BarhniRailwayStation से आप लोगों को अपडेट दे रहे हैं। और BarhniRailwayStation के ठीक पड़ोस में ही बगल में नेपाल भी है। जैसे ही आप बाहर निकलेंगे नेपाल आ जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, हम क्रॉसिंग के पास आ गए, जहाँ पर ये देखिए ये पुलिया का निर्माण किया गया है, खास तौर से ट्रैक डालने के लिए ज़रूरी था। काफ़ी समय से हम आप लोगों को इसका भी अपडेट दे चुके हैं कई बार यहाँ पर। तो देखिए यहाँ से जो ट्रैक है वो यहीं से होते हुए एक तो वाशिंग पिट लाइन के लिए चला जाएगा, बाकी जो है वो कोच मेंटेनेंस डिपो जो यहाँ पर है नीले रंग का आप लोगों को दिखाई पड़ रहा है, अभी करीब से ले जाएँगे तो एक वहाँ के लिए ट्रैक चला जाएगा। इसके अलावा जो यहाँ पर देखिए केबिन बना है, तो नया केबिन बना लिया गया है। पुराने केबिन को तोड़ दिया जाएगा। जो यहाँ पर बैरियर लगा है ठीक इसके पीछे वाला केबिन तोड़ा जाना है और यहाँ पर नया बैरियर लगाया जाएगा। और अब किस जो बैरियर लगाया जाएगा मेरे ख्याल से वो इलेक्ट्रॉनिक बैरियर लगाया जाएगा, इसको हटा दिया जाएगा। चलिए कोच मेंटेनेंस डिपो के पड़ोस में ले चलते हैं। यहाँ से देखिएगा ट्रैक बिछा लिया गया है। यहाँ पर ट्रैक के बीच में जो बैलास्ट है वो भी फैला दिया गया है। यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये देखिए। और इसके अलावा एक और ट्रैक यहाँ पर डाला जाएगा।
ये देखिए, काफ़ी पर्याप्त मात्रा में स्पेस है। जेसीबी मशीन, ट्रैक्टर ट्रॉली सब कुछ यहाँ पर मौजूद है। और इसके अलावा आगे अगर आप लोग गौर करें बाएँ दिशा में तो ढेर सारा बैलास्ट भी मौजूद है। थोड़ा और आगे चल के आप लोगों को दिखाते हैं। तो यहाँ पर गौर कीजिएगा, देखिएगा तो पर्याप्त मात्रा में यहाँ पर बैलास्ट मौजूद है और ये बैलास्ट अभी बाएँ दिशा में फैलाया जाएगा, जिससे कि एक और ट्रैक आसानी से बिछाया जा सके। आने वाले समय में मेरे को लगता है कि कुछ यहाँ पर बड़ा होने वाला है। बड़ा से मतलब यह है यात्री सुविधाएँ तो बढ़ाई जाएँगी, इसके अलावा कुछ यहीं से बनकर ट्रेनें चलना शुरू हो जाएँगी, ऐसा लग रहा है मुझे, क्योंकि यहाँ पर वाशिंग पिट लाइन बनाई गई है। और इसके अलावा जो आपका ये कोच मेंटेनेंस डिपो है, या हो सकता है ये जो कोच मेंटेनेंस डिपो है तो ये डेमो मेंटेनेंस लोको भी हो सकता है एक तरह से, सॉरी मेमो या इलेक्ट्रिक लोको के खड़े करने के लिए। अगर आप लोगों को जानकारी है तो आप लोग कमेंट्स करके जो बताइएगा, हम एक अनुमान लगा रहे हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर किस तरह से ट्रैक आएगा, यहाँ पर देख सकते हैं। ये देखिए, तो यहाँ से अभी हम आप लोगों को क्रॉसिंग से दिखा रहे थे, अब इधर से व्यू दिखा रहे हैं। तो आप लोग अब स्थिति को थोड़ा सा समझ सकते हैं किस तरह से ट्रैक का जो अलाइनमेंट है वो यहाँ पर आ जाएगा। और थोड़ी सी झलक आप लोगों को देखिएगा, ये देखिए वाशिंग पिट लाइन है। तो वाशिंग पिट लाइन तैयार पूरी तरह से, ट्रैक के बीच में जो बैलास्ट है वो भी भर दिया गया है। तो जिस तरह से यहाँ पर स्टेशन पर काम चल रहे हैं, वॉशिंग पिट लाइन का निर्माण, कोच मेंटेनेंस डिपो या कह सकते हैं इलेक्ट्रिक लोको के लिए शेड बनाया जा रहा है, जो भी आप लोग समझें, जो कुछ भी यहाँ बने। यहाँ पर ढेर सारे नए ट्रैक भी डाले जा रहे हैं। हाँ, थोड़ी सी कमी यह है कि यहाँ पर जो प्लेटफॉर्म है उनकी लंबाई कम है, तो प्लेटफॉर्म की लंबाई बढ़ाया जाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कुछ लोगों का कहना है कि कुछ जो कोचेज़ हैं, जब ट्रेन आती है लंबी दूरी की, तो वो कोचेज़ प्लेटफॉर्म से बाहर हो जाते हैं, तो आवश्यक है कि जो प्लेटफॉर्म की लंबाई है वो थोड़ी बहुत बढ़ाई जाए। इसके अलावा देख सकते हैं किस तरह से यहाँ पर क्रॉस ओवर बने हुए हैं, किस तरह से ट्रैक वॉशिंग पिट लाइन की तरफ जाएगा और इसके अलावा जो यहाँ पर शेड बन रहा है उसकी तरफ जाएगा, और अलग से जो नया एक और ट्रैक डाला जा रहा है, यानी ट्रेन ट्रैक जो डाले जा रहे हैं, तो किस किस दिशा में जाएँगे आपने अभी बखूबी देखा। तो इस तरह से उम्मीद की जा रही है कि आने वाले समय में हो सकता है लंबी दूरी की कुछ ट्रेनें यहीं से बनकर भी चलें, जैसा कि मैंने बताया पड़ोस में ही नेपाल है। इसके अलावा जो यहाँ डुमरियागंज के सांसद हैं उन्होंने भी कुछ उम्मीद जताई थी रेलवे से और शायद मेरे ख्याल से मांग भी की थी कि दक्षिण भारत के लिए भी इस रूट से हो सकता है आने वाले समय में ट्रेन चलाई जाए, जैसा कि गोरखपुर से बस्ती गोंडा वाले रूट पर चलती है राप्ती सागर एक्सप्रेस गोरखपुर से, जो कोचुवेली जाती है और बरौनी से एर्नाकुलम जाती है। तो कुछ इस तरह की सुविधा इस रूट पर भी मिल सकती है। खैर, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा कि यहाँ स्टेशन पर क्या सुविधाएं मिलेंगी, क्या ट्रेनें मिलेंगी। वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। दुआओं में याद रखिएगा, अपना ख्याल रखिएगा। अगले वीडियो में मिलेंगे। जय हिंद, जय भारत।